हेलो बच्चों, ये क्वेश्चन आपका सिस्टम ऑफ पार्टिकल चैप्टर से है। देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है, a rope of negligible mass is wound round a hollow cylinder of mass 3 kg and radius 40 centimetre. बच्चों एक ये होलो सिलेंडर है जिसका रेडियस 40 सेंटीमीटर दे रखा है और मास 3 केजी दे रखा है, लेकिन यहाँ पे क्या है, a rope of negligible mass is wound. एक रस्सी है, रोप का मतलब बच्चों रस्सी होता है, उसका मास हमें नेग्लिजिबल लेना है, ठीक है, उस रस्सी का मास हमें कंसिडर नहीं करना। इस वुंड मतलब इसके चारों तरफ लिपटी हुई है एक रस्सी, ठीक है, इसे पूरा का पूरा रस्सी से कवर कर रखा है, मतलब ये एक रस्सी इस पर लिपटी हुई है। अब आगे पूछा what is the angular acceleration of the cylinder if the rope is pulled with a force of 30 newton. तो रस्सी जो इस पर लिपटी हुई है, अगर हम उस रस्सी को 30 न्यूटन के फोर्स से पुल करते हैं तो हमें ये पूछ रहा है कि ये जो सिलेंडर है, इस ये जो होलो सिलेंडर है उस पर कितना angular acceleration आएगा। हमें उसका angular acceleration बताना है, क्योंकि ये सिलेंडर जब हम रस्सी से इसे पुल करेंगे तो ये रोटेट करने लग जाएगा, तो उसके पास कुछ angular acceleration होगा, वही angular acceleration हमें फाइंड करना है। तो देखो आप इस सिलेंडर को देखो, ये एक होलो सिलेंडर है तो ये सर्कुलर है, ठीक है। तो मैं इस फिगर को कुछ नए तरीके से बना रहा हूं। ये सर्कुलर है, ठीक है, ये होलो सिलेंडर का ये वाला पार्ट है, ठीक है, ये अंदर से होलो है, मतलब अंदर से सर्कुलर है पूरा, ठीक है। तो मैंने सिलेंडर को इस तरीके से दिखा दिया ये, और इस ये जो सिलेंडर है, इस सिलेंडर के चारों तरफ ये रस्सी से लिपटा हुआ है। रोप क्या है, रोप इज वुंड हो रखा है, मतलब चारों तरफ रस्सी से लिपटा हुआ है। और ये रस्सी का ये जो एंड पॉइंट है बच्चों, ये एंड पॉइंट है, इस रस्सी को जो है 30 न्यूटन के फोर्स से नीचे खींचा जा रहा है, पुल किया जा रहा है 30 न्यूटन के फोर्स से, ठीक है। तो फोर्स कितना दे रखा है आपका, 30 न्यूटन दे रखा है। इसका जो रेडियस दे रखा है यहाँ पे, ये जो रेडियस दे रखा है आपका 40 सेंटीमीटर दे रखा है, तो इसे अगर हम मीटर में कन्वर्ट करते हैं तो ये 40 डिवाइडेड बाय 100 होगा, तो ये 0.4 मीटर हो जाएगा, ठीक है। रेडियस 0.4 मीटर हो गया। मास कितना दे रखा है, ये जो सिलेंडर है होलो सिलेंडर, इसका जो मास दे रखा है वो दे रखा है 3 केजी। अब हमसे पूछ रहा है यहाँ पे if the, uh, what is the angular acceleration हमें फाइंड करना है, ठीक है। तो angular acceleration कैसे फाइंड करेंगे, देखो angular acceleration फाइंड करने के लिए हमारे पे देखो, आप अगर इस सिलेंडर को, सिलेंडर ये जो रस्सी से लिपटा हुआ है, इस रस्सी को अगर खींचोगे तो ये सिलेंडर क्या करने लग जाएगा, रोटेट करने लग जाएगा। तो रोटेट करने लग जाएगा तो इसमें टॉर्क क्रिएट होने लग जाएगा, ठीक है। कोई चीज अगर रोटेट कर रही है तो इसका मतलब उसमें टॉर्क क्रिएट हो रहा है। तो टॉर्क का फॉर्मूला क्या होता है, हमें यहाँ पे angular acceleration फाइंड करना है। तो टॉर्क का जो फॉर्मूला होता है moment of inertia into angular acceleration होता है, ठीक है। अब मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमारे पास नहीं है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा, टॉर्क भी हमारे पास नहीं है और हमें angular acceleration फाइंड करना है। तो ध्यान अभी इस इक्वेशन, ये इक्वेशन को तो हम यूज करेंगे ही, ये इक्वेशन फर्स्ट है, लेकिन टॉर्क को हम एक दूसरे मेथड से भी फाइंड कर सकते हैं। देखो कैसे फाइंड करेंगे टॉर्क को। टॉर्क इज इक्वल टू होता है आपका आर क्रॉस एफ, ठीक है। टॉर्क का फॉर्मूला ये होता है आर क्रॉस एफ। तो आर क्रॉस एफ को हम ऐसे भी लिख सकते हैं R F sine theta आर एफ साइन थीटा इस तरीके से भी लिखा जा सकता है। तो ये आर क्या है, आर का मतलब रेडियस, ये वाला रेडियस, ठीक है। ये आर की वैल्यू हमारे पास है, आर कितना दे रखा है, ये कैपिटल आर है, ठीक है। चलो इसे कैपिटल आर लिख देते हैं, आर क्रॉस एफ, तो आर एफ साइन थीटा हो जाएगा। तो देखो बच्चों यहाँ पे एफ भी हमें गिवन है, जो यहाँ पे फोर्स लग रही है थर्टी न्यूटन। ये थीटा क्या होता है, थीटा का मतलब ये क्या है, रेडियस वेक्टर है। तो इस रेडियस वेक्टर की डायरेक्शन इस तरफ है, तो ये डायरेक्शन ये है, ठीक है, ये डायरेक्शन ये है। तो ये आर का डायरेक्शन है, ये फोर्स का डायरेक्शन है। तो यहाँ पे जो एंगल बन रहा है नाइंटी डिग्री का एंगल बन रहा है, तो थीटा की जगह में क्या आएगा, नाइंटी डिग्री आएगा, ठीक है। तो torque is equal to R कितना दे रखा है, आर का जो वैल्यू है वो तो जीरो पॉइंट फोर है, इंटू फोर्स कितना दे रखा है, थर्टी न्यूटन दे रखा है, इंटू साइन नाइन्टी डिग्री, ठीक है। तो टॉर्क इज इक्वल टू हो जाएगा ये zero point four into thirty कितना होगा, ट्वेल्व। अरे ये साइन नाइन्टी डिग्री की वैल्यू वन होती है, ठीक है। तो ये फाइनली ट्वेल्व आ जाएगा, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व न्यूटन मीटर। इतना टॉर्क हमें मिल गया है, लेकिन हमें फाइंड क्या करना है, हमें तो what, what is the angular acceleration हमें फाइंड करना है। तो देखो टॉर्क का फॉर्मूला एक ये भी है, अब हम इस फॉर्मूले का यूज करेंगे, torque is equal to I into ये angular acceleration, यही angular acceleration हमें फाइंड करना है। अब देखो बच्चों टॉर्क इज इक्वल टू ये क्या है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया है। तो ये जो आपका होलो cylinder है, होलो जो, अ, moment of inertia of hollow cylinder होता है उसका फॉर्मूला कितना होता है, moment of inertia of hollow cylinder is equal to होता है एम आर स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे आई, ये जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया इसकी जगह में आ जाएगा एम आर स्क्वायर, ये into, into angular acceleration. तो angular acceleration is equal to हो जाएगा torque divided by M R square. ये क्या है, moment of inertia of hollow cylinder. अब देखो यहाँ जस्ट वैल्यू पुट कीजिए, ये अल्फा क्या है, ये आपका angular acceleration है, तो टॉर्क की वैल्यू कितनी है, ये तो ट्वेल्व है, डिवाइडेड बाय मास कितना दे रखा था हमें, ये थ्री के जी, और रेडियस कितना है जीरो पॉइंट फोर मीटर, ठीक है। तो ये zero point four into zero point four, ठीक है। तो <clears throat> ये डेसिमल हटेगा तो ऊपर ये टेन आ जाएगा, ये डेसिमल हटेगा तो ऊपर टेन आ जाएगा, तो ये हुआ है आपका फोर थ्री से ट्वेल्व, थ्री से थ्री कट जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका हंड्रेड डिवाइडेड बाय फोर। तो ये किससे कटेगा, ये ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे तो ये angular acceleration हमें मिल गया, तो angular acceleration कितना आ गया, twenty five radian per second square, ठीक है। तो जो angular acceleration होता है उसे रेडियन पर सेकंड स्क्वायर में मीजर किया जाता है। अब देखो आगे क्या पूछ रहा है हमसे, यहाँ पे पूछ रहा है what is the linear acceleration of the rope, assume that there is no slipping. हमें यहाँ पे ये जो रोप है, देखो इस रोप को हम क्या कर रहे हैं, थर्टी न्यूटन के फोर्स से नीचे की तरफ पुल कर रहे हैं, मतलब इधर पुल कर रहे हैं, इस डायरेक्शन में पुल कर रहे हैं। तो जब हम इसे पुल करेंगे तो ये रोप भी, रोप के पास कुछ एक्सेलरेशन आएगा जिसे हम linear acceleration बोलेंगे। तो यहाँ पे हमें linear acceleration of the rope निकालना है, इस रोप का linear acceleration निकालना है, ठीक है। तो इसका एक्सेलरेशन कैसे निकाला जाएगा, देखो बच्चों यहाँ पे लिखा हुआ है assume there is no slipping, कहने का मतलब ये जो रस्सी है ना यहाँ लिपटी हुई है, तो जित-, मान लो ये रस्सी जितने एक्सेलरेशन से इधर मोशन करेगी तो यहाँ पे जो रस्सी लिपटी होगी वो भी ए एक्सेलरेशन से ही मोशन करेगी, समझ रहे हो, क्योंकि वो लिपटी हुई है।
यहाँ पे लिखा हुआ विदाउट स्लिपिंग, मतलब ये रस्सी बिल्कुल इस, ये जो होलो cylinder है उसके कांटेक्ट में, ठीक है। तो जिस तरीके से रस्सी यहाँ क्या कर रहा है, रस्सी linear acceleration कर रहा है, उसी तरीके से ये जो होलो cylinder है वो भी linear acceleration कर रहा है। तो जितना linear acceleration इस रस्सी का है उतना ही linear acceleration इस होलो cylinder का भी है, ठीक है। इस cylinder के पास angular acceleration भी है, linear acceleration भी है। तो angular acceleration तो ये अल्फा है, linear acceleration ए है, ठीक है। तो हमें इस रस्सी का linear acceleration पूछा है, तो linear acceleration कैसे फाइंड करेंगे? देखो linear acceleration का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आर इंटू angular acceleration. तो ये linear acceleration is equal to हो जाएगा आपका आर कितना दे रखा है, आर का मतलब रेडियस ये है 0.4 इंटू angular acceleration, अभी हमने जस्ट फाइंड किया था 25, तो ये 25 इंटू 0.4 कितना हो जाएगा 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये आपका linear acceleration आ गया। अब देखो बच्चों इस linear acceleration को जो है ना हम एक दूसरे मेथड से भी फाइंड कर सकते थे। देखो, देखो बताता हूं कैसे। फोर्स इज इक्वल टू क्या होता है आपका मास इंटू एक्सेलरेशन, तो acceleration is equal to क्या हो जाएगा फोर्स डिवाइडेड बाय मास। तो acceleration is equal to, देखो यहाँ पे एक्सेलरेशन 10 आया ना, तो इस मामले से भी 10 ही आएगा। देखो acceleration is equal to force upon mass, तो फोर्स कितना है 30 न्यूटन है, तो फोर्स की जगह में 30 आ जाएगा, 30 आ जाएगा डिवाइडेड बाय मास। तो ये जो होलो cylinder है, होलो cylinder को इस फोर्स से खींचा जा रहा है, ठीक है। ये फोर्स किस पे लगाई जा रही है, ये होलो cylinder को रस्सी से हमने लिपेट रखा है, तो हम इस रस्सी को खींच रहे हैं, 30 न्यूटन का फोर्स रस्सी पे लगा रहे हैं, तो ये 30 न्यूटन का फोर्स लग किस पे रहा है, इस होलो cylinder पे लग रहा है। तो होलो cylinder का मास कितना दे रखा है, 3 केजी दे रखा है, ठीक है। तो ये डिवाइडेड बाय 3 आ जाएगा, तो ये कटेगा तो कितना आएगा, यहाँ पे 10 आएगा। तो एक्सेलरेशन कितना आएगा, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। देखो इस फॉर्मूले से भी acceleration 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर आया, इस फॉर्मूले से भी acceleration 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर ही आया, ठीक है।